pair ka plaster katne ke baad हमको क्या करना चाहिए, आज के इस वीडियो में आपको बहुत ही सिंपल मेथड से आपको बताने वाला हूँ। अगर कोई पैर का फ्रैक्चर हुआ हो, फॉर एग्जांपल फीमर के सेफ्ट का, टीबिया के सेफ्ट का, या फिर फीम, ओ, फिबुला के सेफ्ट का, या फिर कोई पटेला का फ्रैक्चर हुआ हो, इन सब में, इन सब के बाद प्लास्टर कटने के उतरने के बाद हमको क्या-क्या करना चाहिए, क्योंकि ये सब जानते हैं हमारे पैरों में अच्छी खासी सूजन है, दर्द हो रहा है, घुटना मुड़ नहीं रहा है या पैर का पंजा नहीं चल रहा है, तो इसमें हमको क्या करना चाहिए जो मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप ये कर लेते हो तो आप काफ़ी हद तक अपनी जो है इन सभी प्रॉब्लम से आप बच सकते हो जो आपको कॉम्प्लिकेशन हो रहे हैं। जैसे कि आपका प्लास्टर कट जाता है तो सबसे पहले तो आपको किसी भी तरह की गर्म सिकाई करनी चाहिए। वो आपकी लिक्विड से हो सकती है, या फिर कोई हीटिंग के पैड से हो सकती है, या फिर कोई वैक्स से हो सकती है। लेकिन सबसे बढ़िया मेथड में जो आपको बताने वाला हूँ वो ज़्यादा कारगर होगा, वो होगा मेडिकेटेड पैराफिन वैक्स वाला। मैंने शायद पिछले भी बहुत सारे वीडियो में आपको ये बताया था कि पैराफिन वैक्स से आप अगर सिकाई करते हो तो आपकी सूजन काफ़ी हद तक घट जाती है। इसके साथ ही साथ आपकी सूजन के अलावा जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो भी चलता है वहाँ, और जो है जब वहाँ का ब्लड जाता है, फ्लो इधर उधर बढ़ता है, तो वहाँ की सूजन मेंटेन हो जाती है, नॉर्मल हो जाती है। अब इसके बाद बात करते हैं जकड़न की। जो जकड़न भी एक मेन कॉम्प्लिकेशन है फ्रैक्चर होने के बाद में। अगर जब भी फ्रैक्चर में प्लास्टर लगता है तो पंद्रह दिन ही अगर प्लास्टर चढ़ा दिया जाए किसी भी जोड़ पे तो जोड़ तो जाम हो ही जाता है। और प्लास्टर चढ़ाया ही इसलिए जाता है क्योंकि वहाँ का मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो जाए। तो अगर वहाँ का मूवमेंट होगा नहीं तो वो चीज़ जाम भी होगी, ये कॉमन है। तो लोग ये सोचते हैं कि मेरा घुटना जाम हो गया या मेरा पैर का पंजा जाम हो गया, लोगों का जाम नहीं होता होगा। भाई ये बिल्कुल नॉर्मल है। हम अपनी डेली की दिनचर्या में जो भी नॉर्मल पेशेंट देखते हैं प्लास्टर के बाद, तो ये कॉम्प्लिकेशन सभी के अंदर देखने को मिलते हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो घबराइए मत, ये आपको ही नहीं सभी को ऐसी प्रॉब्लम होती है। कुछ ही केस ऐसे होते हैं जिनको जकड़न, दर्द या सूजन ना होती हो, लेकिन कुछ ना कुछ ज़रूर होता है और ज़्यादातर लोगों में तो सभी कुछ होता है। तो अगर आपको ऐसा कुछ है तो आप तो पहले मेडिकेटेड पैराफिन वैक्स की सिकाई करो, फिर उसके बाद नी बेंडिंग की एक्सरसाइज करो अगर घुटना नहीं मुड़ रहा है। और घुटना नहीं मुड़ रहा है तो मैं इस वीडियो में एक्सरसाइज तो करके दिखाने वाला हूँ नहीं, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो जाके आप आई बटन पे देखना कि नी बेंडिंग कैसे करते हैं, मैंने वहाँ पर वो वीडियो दे रखी है। अब इसके अलावा बात बताता हूँ मैं पंजा। अगर मान लीजिए आपका एंकल जाम हो गया है तो एंकल को कैसे मोबिलाइज करेंगे, कैसे करके चलाएंगे, उसके कौन-कौन से मूवमेंट होते हैं, कौन-कौन सी एक्सरसाइज करी जाती हैं, पैर कमज़ोर है, इन सब के लिए भी मैंने आई बटन पे पूरी प्लेलिस्ट बनाई है। शायद डेढ़ सौ से ज़्यादा वीडियो मैंने उस प्लेलिस्ट में मैंने रेडी किए हैं, जाके आप उनको देखिएगा और आपके सब कुछ समझ में आएगा ए टू जेड, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो।
आपको लिंक मैं आई बटन के अलावा एंड स्क्रीन कार्ड पे भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हो पूरी प्लेलिस्ट को। लेकिन अब मैं बताने वाला हूँ इसके अलावा और हम क्या कर सकते हैं। अगर हमारी मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं, देखिए मैंने भी एक बात और आपको बताई नहीं, जब हमारा प्लास्टर चढ़ता है तो मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं। ये भी बहुत कॉमन है, क्योंकि वहाँ प्लास्टर चढ़ता है तो मांसपेशियों का मूवमेंट और उनकी जो है वर्कआउट सब बंद हो जाता है, तो वो ढीली पड़ जाती हैं। तो उन सबके लिए हम एक्सरसाइज करते हैं जिसका नाम हम देते हैं स्ट्रेंथ एक्सरसाइज। तो स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज जो हम करते हैं तो हमारी मसल्स जो स्ट्रेंथ होती हैं और पहले की तरह रिकवरी आती है तो पावर बढ़ जाती है, जिससे हमारी थकान और ये थकान नहीं होती है, बाद में जल्दी जल्दी हम थक जाते हैं और जो कमज़ोरी होती है और जो वीकनेस होती है वो सब ठीक हो जाती है। तो बाकी फ्रेंड्स वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो रहा होगा, plaster katne ke baad में ये काम ज़रूर करने चाहिए जो मैंने आपको बताया है। बाकी फिर भी कोई सवाल है तो जाके नीचे मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और आप डायरेक्ट मेरे से कॉल पे बात करना चाहते हो तो मैंने वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके अपॉइंटमेंट लीजिएगा और वहाँ से मेरे को कॉल कंसल्टेशन का अपॉइंटमेंट बुक करने के बाद कॉल कर सकते हो। मैं मिलता हूँ किसी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।